Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो में हम शेयर करेंगे इस designer kurti की cutting stitching का वीडियो बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। सो गाइज़, स्क्रीन पर आप मेजरमेंट देख सकते हैं, ये हमारी kurti का रेडी मेजरमेंट है। आपका जो भी मेजरमेंट है आप अपने अकॉर्डिंग kurti रेडी कर सकते हैं। सो, ये kurti बनाने के लिए हमने दो मीटर स्ट्रेचेबल फैब्रिक लिया है। सो गाइज़, ये फैब्रिक थोड़ा सा वेवी फैब्रिक है, यानी ये फैब्रिक स्ट्रेचेबल है, तो इसलिए ये थोड़ा सा फॉलिंग फैब्रिक है। तो हमारा ये फैब्रिक दो मीटर है। ये दो मीटर मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इस फैब्रिक की विड्थ ज़्यादा है। अगर आपके फैब्रिक की विड्थ कम है, यानी 44 के आसपास फैब्रिक का पना है, तो आपको तीन मीटर फैब्रिक लेना पड़ेगा। तो देखिए, मैं आपको इसकी लेंथ दिखा देती हूँ। डबल फोल्ड करने के बाद ये 41 इंच है। It means ये हमारा दो मीटर फैब्रिक है। इसके बाद मैं आपको इसकी विड्थ दिखा देती हूँ। तो जो इसकी विड्थ है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो पूरा एक इंच टेप से भी ज़्यादा, यानी सिक्सटी इंच से भी ज़्यादा है। सो इस तरह से ये हमारा लगभग सिक्सटी टू इंच की विड्थ वाला फैब्रिक है। अब यहाँ देखिए, जो इसकी किनारी वाला साइड है, यहाँ से हम इसको कट कर देंगे because ये काफ़ी श्रिंकी है, यानी श्रिंक हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ से हम दोनों साइड से इसकी किनारे को निकाल देंगे ताकि हम जब cutting करें तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। सो किनारी कट हमने कर ली है। अभी फैब्रिक को डबल फोल्ड किया है टू मीटर में। इसके बाद हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। तो फोर फोल्ड मैंने बाईस इंच की विड्थ पर किया है। अब आगे से जो हमारा फैब्रिक बचेगा इसमें से हम अपनी कफ स्लीव और कॉलर और कफ बना लेंगे। सो यहाँ से हम इसको कट कर देंगे। इस तरह से हमने कट कर लिया है। देखिए, इतना फैब्रिक हमारा बच गया है जो आगे हम इसको यूज़ करेंगे। इसके बाद हम इसको ओपन कर लेंगे। तो 22 इंच की विड्थ पर हमने इसको कट किया था, तो ओपन करने के बाद ये 44 इस तरह से आया है। अब हमने इसको सिंगल में यानी डबल फोल्ड ऐसे कर लेना है पूरी लेंथ में। इसके बाद इस साइड से भी हमने इसके ऊपर इसको रख लेना है। तो ये हमारी अलग-अलग लेयर हो जाएंगी। दो फोल्ड साइड है ये वाली। अब देखिए, ऊपर वाला जो हमारा पार्ट है इसको हमने एक इंच नीचे रखना है यहाँ से। सो जो नीचे वाला पार्ट है हमने एक इंच बढ़ा के रखा है, वो हमारा बैक पार्ट होगा और ऊपर वाला हमारा फ्रंट होगा। अब यहाँ मिडिल में से इसको हम कट कर देंगे। तो जो बॉटम है वो इसके बराबर है और जो शोल्डर के साइड से है वो हमने एक इंच गैप रखा है, यानी बैक वाला एक इंच बढ़ा के रखा है। अब ये फोल्ड वाली साइड है, यहाँ से हम ऊपर वाले पार्ट पर ढाई इंच का मार्क करेंगे जहाँ से हमने बटन पट्टी बनानी है। तो ये हमने ऊपर वाले पार्ट पे मार्किंग करनी है। अब इतना फैब्रिक हम यहाँ से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर हम पिन लगा देंगे। सो जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा, यानी फ्रंट वाला पार्ट है, उसमें हमने ढाई इंच फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड कर देना है और यहाँ पिन लगाकर सेट कर देना है।
जिसमें हमने अपनी बटन पट्टी और काज पट्टी बनानी है। तो ये फैब्रिक हमने अलग से नहीं लगाना पड़ेगा, ये इसी के साथ हमें मिल जाएगा। अब यहाँ से पिन लगाकर इसको सेट कर लेंगे। इसके बाद हम इसको पीछे मिला लेंगे, यानी दोनों की फोल्ड साइड अब हमारी बराबर आएगी इस तरह से। एंड जो फैब्रिक की ओपन वाली साइड है वो आगे की तरफ है। अब देखिए हमने यहाँ से मार्किंग करना स्टार्ट करना है। तो शोल्डर का हाफ लेंगे, कॉलर बना रहे हैं तो हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो मैं यहाँ पर साढ़े सात इंच पर मार्क करूँगी। एंड आर्म होल की लेंथ मैं सेवन इंच लूँगी। तो इसको सीधा मार्क करेंगे, उसके बाद ऊपर की तरफ सीधा मार्क कर देंगे इस तरह से। अब हमने अपना बस्ट का फोर्थ पार्ट करना है। तो ये मैं अड़तीस चेस्ट के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं साढ़े नौ इंच पर चेस्ट की फिटिंग लगाऊंगी। इसके बाद शोल्डर पर इंची टेप रखना है और पंद्रह इंच की लेंथ लेनी है वेस्ट राउंड के लिए। और जो हमारा वेस्ट राउंड है वो आठ इंच आएगा क्योंकि थर्टी टू इंच इसकी कमर रेडी है। तो आठ इंच पर हमने फिटिंग का मार्क किया। अब दोनों मार्क को लाइन अप कर देंगे। इसके बाद हमने अपने बैक आर्म होल की मार्किंग करनी है और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करनी है। अब कंधी down करने के लिए हम एक इंच पर मार्क करेंगे। तो ये ऊपर वाला पार्ट है हमारा और यहाँ से हम तीन इंच विड्थ लेंगे क्योंकि नेक की विड्थ हमारी तीन इंच रहेगी। अब इस तरह से हम इसको स्लांट में मार्क करेंगे और एक इंच हम अपने बैक की जो कंधी है वो down करेंगे इस तरह से, और जो विड्थ रहेगी वो तीन इंच रहेगी। सो कुछ इस तरह से हम अपने दोनों की कंधी down कर देंगे। इसके बाद हमने आगे की तरफ सीमिंग अलाउंस ले लेना है जितना भी ज़रूरत है। उसके बाद यहाँ इंची टेप रखना है और इस साइड में कॉर्नर में मिलाकर हमने मार्किंग कर देनी है इस तरह से। इसके बाद नीचे बॉटम से हम लगभग तीन इंच पर मार्क करेंगे यहाँ से। सो ये मार्किंग हमने ऊपर की तरफ तीन इंच पर करनी है। अब इस मार्क को हमने पीछे की तरफ कर्व शेप में ले जाते हुए मार्क कर देना है इस तरह से। अब ऊपर वाले पार्ट में हमने high का कट देना है, यानी जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट होगा वो high होगा, तो उसके लिए मैं आठ इंच ऊपर की तरफ मार्क करूँगी यहाँ से। और इस मार्क को अब हमने दूसरे कॉर्नर पर मिला देना है हल्की सी गोलाई देते हुए। तो अच्छे से यहाँ पर हम इसको शेप दे देंगे इस तरह से और मार्क कर देंगे। सो मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम cutting करेंगे। तो यहाँ से हम सबसे पहले कंधी down करेंगे। तो ये हमारा बैक वाला पार्ट है जिसकी हमने कंधी down करनी है। इसके बाद बैक आर्म होल की cutting करेंगे एंड उसके साथ हमने जो सीमिंग अलाउंस की मार्किंग की है उस पर हमने cutting कर देनी है इस तरह से। और ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें हमने अपनी फ्रिल बनानी है और बेल्ट बनानी है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है जिसमें हमने कंधी down की है। इसके बाद हम अपने बैक नेक की cutting करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक इंच की गहराई पर बैक नेक की मार्किंग की है और जो हमारा फ्रंट नेक होगा उसके लिए हम तीन इंच की गहराई लेंगे और यहाँ से हल्की सी गोलाई देते हुए मार्क करेंगे।
सो बैक नेक हमने एक इंच की गहराई पर कट किया है। अब जो हमने फ्रंट नेक कट करना है तो देखिए जो हमने ढाई इंच फैब्रिक को फोल्ड किया है, इसमें से हमने यहाँ से पिन निकाल देंगे और इसको यहाँ से कट करना है इस तरह से, जहाँ तक हमारी नेक की लेंथ है। उसके बाद हमने यहाँ से मार्क करना है और अपने फ्रंट नेक की cutting करनी है। तो ये हमने ऊपर वाले पार्ट में cutting करनी है फ्रंट नेक की, इस तरह से। इसके बाद हम अपने फ्रंट आर्म होल की एक्स्ट्रा cutting कर लेंगे एंड जो हमारा नीचे वाला हाई वाला गहराई है इसको भी कट कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो हमने ढाई इंच फैब्रिक फोल्ड किया था, यहाँ से पिन निकाल लेंगे और इसको सीधा करके मिडिल में से कट कर देंगे। सो ये हमारे दो पार्ट बन जाएंगे फ्रंट के। तो देखिए ये हमारे दो पार्ट बन गए फ्रंट के और जो हमारा बैक वाला पार्ट है ये हमारा इस तरह से है। तो ये हमने ए लाइन में कट किए हैं दोनों पार्ट। अब हम अपने फ्रंट वाले पार्ट को ओपन करेंगे। सो, इसकी cutting के टाइम हमने जो ढाई इंच फैब्रिक फोल्ड किया था उसके लिए हमने बटन पट्टी और कांच पट्टी फोल्ड करनी है। सो, कैसे करनी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये वाला हमने राइट साइड में फोल्ड इस तरह से करना है। तो यहाँ पिन लगाएंगे और यहाँ पर हमने एक स्टिच करनी है इस तरह से और ये वाला पार्ट हमने रॉन्ग साइड में फोल्ड करना है। सो, इस तरह से हमने इसको रॉन्ग साइड में फोल्ड किया। अब यहाँ भी पिन लगा देंगे और एक सिलाई कर देंगे। सो, कुछ इस तरह से हमने देखिए सिलाई कर ली है। ये हमने राइट साइड में फोल्ड किया था और ये हमने रॉन्ग साइड में अंदर की तरफ फोल्ड किया था। तो ये रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड है। तो दोनों पार्ट अभी फ़िलहाल राइट साइड ऊपर रखे हैं। अब हमने ये एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देनी है यहाँ से। इसके बाद हम यहाँ पर छोटे से नॉच लगाएंगे जहाँ तक हमने सिलाई की है। अब इसको रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे तो ये हमारी काज वाली पट्टी हो जाएगी इस तरह से। और इसको अब हम राइट साइड में टर्न करेंगे। सो ये पट्टी हमारी बटन वाली पट्टी बन जाएगी इस तरह से। सो गाइज़ एक पट्टी रॉन्ग साइड में जाएगी और एक पट्टी राइट साइड में जाएगी। जो जिसमें बटन लगाना है वो राइट साइड में आएगी। तो ये राइट साइड है। अब हमने देखिए इसको जो हमारी काज वाली पट्टी है इसको रॉन्ग साइड में इस तरह से फोल्ड कर लेना है किनारे पर एक स्टिच लगाकर। और जो हमारी बटन वाली पट्टी है इसको हमने राइट साइड में फोल्ड करना है। जो इसकी सिलाई है वो हमने एक पैर की दूरी पर लगानी है। तो इस तरह से देखिए हमने ये दोनों पट्टियाँ फोल्ड कर ली हैं और जो हमारी बटन वाली पट्टी है उसके एक पैर की दूरी पर हमने दोनों साइड से एक एक सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद ये इसके ऊपर इस तरह से ओवरलैप होकर आएगा।
अब हमने इसकी कंधियाँ जॉइन करनी है, यानी जो हमारा बैक वाला पार्ट है इसके ऊपर रखना है और दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और यहाँ से हाफ इंच के दबाव लेकर हम कंधी जॉइन कर देंगे। सो इस तरह से हमारी कंधी जॉइन हो गई है। इसको अब हम ओपन करेंगे। अब हमने इसकी स्लीव रेडी करनी है। सो स्लीव के लिए सबसे पहले जो हमारा ये फैब्रिक बचा था तो इसमें से हम अपनी स्लीव लेंगे। ये डबल फोल्ड है। अब इसको हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लेना है इस तरह से। सो इसको मैं लगभग 11 इंच की विड्थ पर फोर फोल्ड करूँगी। सो 11 इंच की विड्थ पर हमने इसको फोर फोल्ड किया है और जो लेंथ है वो 15 इंच है। अब यहाँ से इसको हमने कट कर लेना है और जो फैब्रिक बचेगा वो उसमें से हम कफ बनाएंगे और कॉलर बनाएंगे। तो देखिए ये फैब्रिक बचा है, इसमें से हमारा कफ बनेगा एंड कॉलर बनेंगे। अब हमने अपने स्लीव की मार्किंग करनी है। सो देखिए ये हमारी स्लीव का फैब्रिक है, फोर फोल्ड करके ये इसकी फोर लेयर है। इस तरह से आप स्लीव की लेंथ बढ़ा भी सकते हैं। अब यहाँ से जो हमारी ओपन वाली साइड है यहाँ से मैं लगभग तीन इंच पर मार्क करूँगी और ऊपर से नीचे की तरफ भी तीन इंच मार्क करूँगी। अब यहाँ से आर्म होल की शेप दे देंगे। इसके बाद हमने मोरी की तरफ से कुछ भी नहीं कट करना, इतना ही रखना है और यहाँ से हल्की सी गोलाई देते हुए मार्क कर देंगे। अब हमने इसके ऊपर cutting कर लेनी है इस तरह से और यहाँ से हम एक्स्ट्रा cutting भी कर लेंगे फ्रंट आर्म होल में। सो दो लेयर में हमने एक्स्ट्रा cutting की है। इसके बाद हमने कफ बनाने के लिए फैब्रिक ले लिया है। इसकी लेंथ और विड्थ मैं आपको बता देती हूँ। सो देखिए इस तरह से ये हमारा साढ़े छः इंच है यानी तेरह इंच और इस तरह से हमारा ये साढ़े दस इंच है। अब इसमें से हम एक पार्ट निकाल देंगे और यहाँ पर मैं आपको एक स्लीव रेडी करके दिखाऊंगी। तो देखिए जो हमारा एक कफ है उसकी जो इस तरह से लंबाई है वो दस इंच है और जो इस तरह से चौड़ाई है वो लगभग तेरह साढ़े तेरह इंच है। तो ये कफ की इस तरह से डबल कर लेंगे हम तो ये लेंथ आ जाएगी। अब हमने इसको इस तरह से रखना है और इसके ऊपर हमने स्लीव रखनी है। तो इसके ऊपर हमने स्लीव की राइट साइड रखनी है और यहाँ पर हमने रफली गैदर्स बनाने हैं इस तरह से। तो इसको हमने रॉन्ग साइड में रखा था, अब ये हमारा राइट साइड में इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद ऊपर की तरफ से हाफ इंच फैब्रिक फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ओवरलैप करके किनारे पर सिलाई लगा देंगे। सो दोनों स्लीव को हम इसी तरह से रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो ये स्लीव फिटिंग लगाने के बाद भी जॉइंट कर सकते हैं इस तरह से। सो kurti में अलग फिटिंग लगाएं और स्लीव में अलग। इसके बाद जो हमारा स्लीव का यानी आर्म होल एक्स्ट्रा है यहाँ पर छोटे छोटे गैदर्स बनाकर इसके साथ अटैच कर सकते हैं। बट यहाँ पर मैं ओपन करके लगाऊंगी।
सो स्लीव की और kurti की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। और स्लीव और फ्रंट वाले पार्ट जो हमारे एक्स्ट्रा आर्म होल की cutting है वो एक साथ रहेंगे इस तरह से। और सेंटर मिलाते हुए यहाँ पर जितना फैब्रिक एक्स्ट्रा है यहाँ पर छोटे-छोटे गैदर्स बना देंगे और इसी तरह से हम दूसरी स्लीव भी यहाँ पर जॉइंट कर देंगे। सो गाइज, स्लीव के शोल्डर पर हमारे लगभग चार इंच की गैदर्स आई हैं, तो ये हमने रफली गैदर्स डाली हैं इस तरह से। और इसी तरह से हमने दूसरी स्लीव भी लगा ली है। इसके बाद हम इसकी फ़िटिंग कर लेंगे। सो फिटिंग करने के लिए इस तरह से हम फैब्रिक को दोनों साइड से मिलाकर रखेंगे। अब यहाँ से जो भी हमारी कलाई की फ़िटिंग है यहाँ से फ़िटिंग लगाते हुए हम अपनी kurti की फ़िटिंग नीचे तक लगा लेंगे। दोनों लेयर हमारी बराबर हैं और इसी तरह से दूसरी साइड में भी फ़िटिंग लगाकर इसको रेडी कर लेंगे। सो इस तरह से हमारी kurti रेडी हो चुकी है। इसके बाद हम कॉलर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ से हमने कॉलर का मेजरमेंट लेना है इस तरह से और इसको बराबर मिलाकर रखेंगे। इसके बाद इंची टेप से हमने इसकी गोलाई लेनी है। सो इसकी गोलाई हमारी लगभग आठ इंच है। अब इसके लिए हमने फैब्रिक लेना है। सो कफ बनाने के बाद हमारा जो ये फैब्रिक बचा था इसको हमने इस तरह से डबल फोल्ड किया है। इसके बाद हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। अब मैं इसकी विड्थ तीन इंच लूँगी। अगर आपको कॉलर ब्रॉड चाहिए तो आप चार इंच भी ले सकते हैं। तो मैं तीन इंच पर इस तरह से मार्क करूँगी। तो ये फोर फोल्ड है। अब यहाँ से इसको हम सीधा कट कर लेंगे। अब इसको हमने देखिए मार्क करना है। कॉलर हमारी आठ इंच थी तो इसको हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे। हाफ इंच हमने सीमिंग अलाउंस लेना है। इसके बाद हम इस मार्क को ऊपर कॉर्नर में इस तरह से मिला देंगे। सो देखिए ऊपर से हमारी ये कॉलर दस इंच है और नीचे से हमने इसकी विड्थ ली है साढ़े आठ इंच। अब हमने इसको कट कर देना है यहाँ से और सेंटर में भी छोटे से नॉचेस लगा लेंगे इस तरह से। सो ओपन होने के बाद ये कुछ इस तरह से रहेगी। इसके बाद हम इसको डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ से एक स्टिच लगाएंगे। तो यहाँ से हमने फैब्रिक को हाफ इंच फोल्ड करना है और नीचे वाली लेयर हाफ इंच आगे की तरफ निकाल कर एक स्टिच लगा देंगे। और इसी तरह से अब हम यहाँ से भी फैब्रिक को सेट करके पिन लगा लेंगे। सो दोनों साइड से हमने एक एक स्टिच लगा देनी है अपने कॉलर के अकॉर्डिंग। और सेंटर का जो फैब्रिक है यहाँ से भी हमने हाफ इंच फोल्ड कर देना है इस तरह से। तो देखिए दोनों साइड में हमने सिलाई लगा ली है। इसके बाद इसके कॉर्नर्स कट कर देंगे और इसको बाहर की तरफ हम टर्न कर लेंगे और जो कॉर्नर हैं उसके हमने अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेने हैं इस तरह से। सो इस तरह से हमारी कॉलर रेडी हो गई है। अब हमने अपनी kurti के नेक से ज्वाइन करना है। सो जो कॉलर है हमने kurti की राइट साइड की तरफ से रखना है इस तरह से। सो आप वीडियो में अच्छे से देख सकते हैं हमने राइट साइड पर कॉलर रखी है और यहाँ से जितना भी दबाव है हमारी kurti के नेक में उसको हमने पूरा लेना है। सो कॉलर जो है हमारी वो kurti के नेक के बिल्कुल बराबर है, तो यहाँ पर कम ज़्यादा होने का सवाल ही नहीं है।
सो ये देखिए इस तरह से बराबर है। अब सेंटर में भी एक पिन लगा लेंगे और यहाँ से बराबर मिलाते हुए हमने इसको सिल देना है। तो सिलाई का मार्जिन हम लगभग एक पैर लेंगे क्योंकि हमारा जो kurti की किनारी से यहाँ से एक पैर फैब्रिक एक्स्ट्रा है। सो इस तरह से हमने सिल लिया है। इसके बाद हमने जो कॉलर का फैब्रिक है वो हाफ इंच अंदर फोल्ड कर रखा है। अब सिलाई वाले फैब्रिक को अंदर रखेंगे यानी मार्जिन को अंदर रखेंगे और उसके ऊपर हम एक टॉप स्टिच कर देंगे। साथ ही साथ हम इसके किनारे पर भी एक पैर की सिलाई कर देंगे इस तरह से। सो इस तरह से हमारी कॉलर रेडी हो चुकी है। इसके बाद हम kurti के बॉटम में फ्रिल लगाएंगे। सो गाइज, फ्रिल लगाने के लिए हमारे पास kurti में से जितना भी फैब्रिक बचा था हमने उसकी पट्टियाँ कट कर ली हैं और जो इन पट्टियों की चौड़ाई है वो लगभग हमने पाँच इंच ली है। सो यहाँ से हमने पाँच इंच ली है और जितनी भी हमारे पास पट्टियाँ थी हमने उनको एक दूसरे के साथ जॉइंट कर लिया है। सो इस तरह से ये इसकी जो लंबाई है वो काफ़ी ज़्यादा हो गई है। आप देख सकते हैं हमने जॉइंट लगाए हैं, तो लेंथ बढ़ाने के लिए हमने जॉइंट लगा लिए हैं क्योंकि हमने सिर्फ दो मीटर फैब्रिक लिया था और अगर आपके पास फैब्रिक ज़्यादा है तो जॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है और एक दो जॉइंट आ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए नीचे से हमने इसको हेम कर लिया है क्वार्टर इंच और ऊपर की तरफ हमने एक बड़ी चाल पर सिलाई लगाई है जिसको हमने एक धागा खींचकर छोटे-छोटे गैदर्स बनाने हैं इस तरह से और इस पट्टी की गैदर्स को हमने अपनी kurti के बॉटम के बराबर कर लेना है। सो इस तरह से देख सकते हैं आप, इसको मैं डबल फोल्ड करके आपको दिखा देती हूँ। सो ये इस तरह से है और जितना हमारा बॉटम है यानी बॉटम भी हमारा डबल फोल्ड है और फ्रिल भी हमारी डबल फोल्ड है। अब हमने इसको इसके साथ जॉइंट कर देना है यानी ये इसके बराबर है। सो kurti की राइट साइड में हमने इसको रखना है अपनी फ्रिल को। सो काफ़ी अच्छे से हमारी गैदर्स आ गई हैं फ्रिल में इस तरह से। सो लगाते टाइम हम इसकी गैदर्स को अच्छे से इक्वल कर लेंगे। अब इस गैदर्स को हमने यानी जो फ्रिल है हमारी इसको हमने राइट साइड पे इस तरह से रखना है। साइड से भी इसको फोल्ड कर देंगे और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर हम इसको इस तरह से जो इसकी गैदर्स हैं उसको अच्छे से सेट करेंगे और यहाँ से इसको सिल देंगे। सो आगे तक इसको हमने इसी तरह से सिलते जाना है। बट जब हम गैदर्स लगाएंगे उनको अच्छे से सेट कर लेना है, कहीं कम कहीं ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, सभी गैदर्स बराबर होनी चाहिए। सो देखिए इस तरह से हमारी ये रफल्स kurti के बॉटम में लग चुकी है और हमने एक स्टिच भी लगा ली है एक पैर की, ताकि जो हमारी गैदर्स का मार्जिन है वो अंदर की तरफ रहे। इसके बाद आप देख सकते हैं हमने यहाँ ऊपर की तरफ, अ, फैब्रिक बटन लगाए हैं। आप चाहे तो यहाँ पर कांच बटन भी कर सकते हैं, बट मैं इसके अंदर साइड में टिच बटन लगाऊंगी। अगर आप चाहें तो इसको बंद भी कर सकते हैं, ए, जितना आप चाहें यहाँ से इसको इतना इस तरह से बंद कर सकते हैं।
और आप चाहें तो इसमें कांच बटन भी कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा लगेगा। इसी के साथ आप देख सकते हैं स्लीव में भी हमने चार फैब्रिक बटन इस तरह से ऊपर से लगा दिए हैं यहाँ से। तो दोनों स्लीव में हमने चार चार बटन कफ के ऊपर लगाए हैं जो हमारे बिल्कुल फ्रंट में आएंगे स्लीव के। इसके बाद आप देखिए kurti की जो कमर की लेंथ है, जस्ट हमने वहाँ पर दो साइड में लुपियाँ लगाई हैं जिसमें हम अपनी बेल्ट अटैच करेंगे, यानी जिसमें हमने बेल्ट इंसर्ट करनी है। सो इस तरह से हमने बेल्ट रेडी कर ली है। इस बेल्ट के लिए मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी काटी थी, उसको हमने डबल फोल्ड करके सीधी तरफ टर्न कर लिया है। सो इस तरह से हमारी ये बेल्ट रेडी हो गई है। अब सिंपली हमारी ये बेल्ट पीछे से आकर लुपियों में इंसर्ट होगी और उसके बाद ये इस तरह से टाई हो जाएगी। साथ में हमने ये अपने स्ट्रेट पैंट बनाई है इस kurti के साथ। सो, इस तरह की स्ट्रेट पैंट की cutting stitching का वीडियो मैं पोस्ट कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। सो ये बिल्कुल सिंपल हमारी स्ट्रेट पैंट है जिसको हमने इस kurti के साथ रेडी किया है। एंड यहाँ पर मैंने वाइट कलर के बटन इसलिए यूज़ किए हैं बिकॉज़ मैं इस पर वाइट दुपट्टा लगाने वाली हूँ। सो इस तरह से ये मैंने वाइट बटन लिए हैं, आप मैचिंग बटन भी लगा सकते हैं। एंड जो इसकी kurti की लेंथ है फ्रंट और बैक वो आप यहाँ देख सकते हैं। फ्रंट से लगभग थर्टी सेवन इंच है और जो हमारी बैक लेंथ है वो फोर्टी फोर इंच है। सो गाइज़ मैं आपको यहाँ पर एक बात और बताना चाहती हूँ, जो मैंने इसकी पैंट रेडी की है वो एक मीटर में रेडी हो गई है बिकॉज़ इस फैब्रिक का विड्थ ज़्यादा था इसलिए हमने एक मीटर में रेडी कर लिया है। अगर आपके फैब्रिक की विड्थ कम है तो आपको पैंट के लिए भी दो मीटर फैब्रिक लेना पड़ेगा। अगर आप ये अनस्टिच फैब्रिक ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जहां से आप डायरेक्ट ये फैब्रिक ख़रीद सकते हैं। एंड आपको किसी भी dress का ट्यूटोरियल चाहिए तो आप मेरे चैनल पर एक बार विजिट ज़रूर करें। साथ ही साथ आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी ज़रूर फॉलो करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो यहाँ तक हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.